वेल गाइस मैं आज जा रही हूँ बौदाग और जिनको नहीं पता कि बौदाग कहा पे हैं तो मैं उनको बताना चाहूंगी कि बौदाग है पासिगात पे इन दे स्टेट ओफ अरणाचल प्रदेश और गाइस मैंने अपने लाज वीडियो में आप लोगों से कहा था कि मैं कुछ दिनों के लिए पासिगात आयए हुई हूँ तो आज हम सब जा रहे हैं पौदाग को गांट है और मेरे सेल थे मेरे मामा हूँ बहुत अलग है बिछे को जा रहे है तुझा है पी अ कर अनाफ पहर है इस तर थे तरह है है वाव लगव पुरे ला मैल जी कुम्ला पांट सरंग मज़ प्रा नए तो दा जंगर ठंगा शिना और गाइस यहां उपर देखिए लिखा हुआ है जवाहरलाल नहेरु कॉलेज मतलब कि यही है कॉलेज का रास्ता जो पासिगाद में ही एक कॉलेज है जी एंसी कॉलेज बहुत ही मसूर है और गाइस आज तक में इस कॉलेज पर कभी मोका नहीं हुआ जाने को तो अगर कभी दिन मोका मिलेगा तो मैं जरूर जाओंगी और आप लोगों को भी दिखाओंगी आज तक में नहीं गई हूँ और कॉलेज का रास्ता देखे इस तरफ से होते हुए जाता है इस तरफ से देखिए और गाइस सुनने को मिला है कि कॉलेज जाने के लिए 300 सम्थिंग सीरिया चरते हुए हमें कॉलेज जाना पड़ता है ओ माइगाद 300 सम्थिंग कोई मामुली सीरी नहीं होंगे मैं जरू जाना चाहूंगी इस लमान होता है लमान होता है लमान होता है वाव अ है लग वाव बकी यह बदय कंया पासी ए पासीग शक्राणा पॉस विवर नहीं हो हुड़ की इंजेगे नहीं हो बोच्टेनमेड एक तूरिस्टीस पाट वामेज पोसगाजने मने फटो झाल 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 मैं कई वार में आ चुकी हूँ और जितने वार भी आओ मतलब कम लगता है क्योंकि यहां का जो नेचर है जो ब्यूटी है मतलब कुछ अलग ही है यहां का जो सुन्दरता है मतलब पूरी तरह से सांती मतलब बहुत ही अच्छा लगता है मुझे इसलिए मैं यहां पर जब भी आती हूँ मैं अपने आपको पहुत ही बहुत ही अच्छा फील करती हूँ आप जाहूंगे कि आप लोग भी जरूर आईएगा और गाइस यह है मिठून और दोस्तों अगर आप लोग अरना चल आएंगे तो आप लोगों को इस तरह से रस्टे पर पीच पीच में अच्छा आप लोगों को इस तरह से रास्टे पर बीच-बीच में मिठून जरूर दिखाये देगा well people as you already aware of it that Sunita has visited to my place so I am taking her with me today to roam on Pasi Ghat some of the famous roads well people Sunita and we made to-do list some of the sports where we wanted to visit it but due to less time and we won't travel to make it so but I would like to suggest whenever you visit here you can visit Komali Ghat, Sirki Waterfall and I would suggest Apokolland I would like to share a pic of it then you will realize how much is amazing and awesome place it is I hope you guys will like it this video and please if you like this video and you like our channel then please like and subscribe to Sunita's channel so till then bye bye